Hello everyone, मैं हूं Joshika from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आपको मिलता है Physics, Chemistry, Biology, Maths सब कुछ बिल्कुल free of cost at LearnoHub.com। तो बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं NCERT solution class 10th का चैप्टर का नेम दिख रहा है the human eye and the colourful world. उसके NCERT क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे from question 9 to question 13। तो बच्चों जल्दी से हो जाइए एकदम ready with your notebook and pen, जिससे कि क्या होगा आप भी मेरे साथ अपना NCERT के सॉल्यूशन कर पाएंगे। तो जल्दी से आप लोग रेडी हो जाए। तो बच्चों आज का पहला क्वेश्चन दिख रहा है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में क्या बोला है, what happens to the image distance in the eye when we increase the distance of an object from the eye. अगर हम लोग आई से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को अगर इंक्रीज करते हैं तो क्या इमेज डिस्टेंस पे असर पड़ेगा, दिस इज द क्वेश्चन. ठीक है, अब यहाँ पर आप खुद ही बताइए कि अगर ये हमारी आई है, फॉर एग्जाम्पल ये हमारी आई है, इसके अंदर एक लेंस होता है, ठीक है, यहाँ पर अपना क्या होता है, सीलियरी मसल्स होती हैं, होती है ना, यही तो पढ़ा है हमने आई के, आई के हम जब बाकी क्वेश्चन सॉल्व करे थे हमने न्यूमेरिकल पिछली क्लास में। तो आप मुझे खुद बताइए कि इमेज के डिस्टेंस पे कोई फ़र्क पड़ेगा अगर हम ऑब्जेक्ट को दूर कर दें? अगर ये ऑब्जेक्ट है, इसको अगर मैं दूर कर दूं तो इसकी इमेज की डिस्टेंस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इमेज तो हमेशा ही कहाँ फॉर्म होती है, रेटिना पे फॉर्म होती है। तो यहाँ पर क्या लिखा है, the image distance in the eye is fixed and can not be changed. और यहाँ पर वो चेंज नहीं होती है, और जो लेंस की जो एबिलिटी होती है एडजस्ट करने की फोकल लेंथ, उसको ही तो हम कहते थे अकोमोडेशन, जो हमने पहले क्वेश्चंस में किए थे। अब इसके कारण क्या होता है कि जब भी हमको आई का इंक्रीज और डिक्रीज क्या होगा, फोकल लेंथ होगा। ठीक है, बात हो रही है क्लियर? अगर नहीं भी हो रही है तो आप एक बात समझो, ये रही हमारी आई, ये रख दिया हमने कोई ऑब्जेक्ट है यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये इसका ऑब्जेक्ट हो गया। तो बच्चों हम क्या करने वाले हैं, हमने ये आई ली, हमने एक ऑब्जेक्ट रख दिया जो थोड़ा नियर पॉइंट पे रखा है, तो हमने उसकी डिस्टेंस जो है लेंस से वो कितनी हो गई, यू। यू क्या होता है, हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होती है। इमेज की डिस्टेंस, और इमेज कहाँ फॉर्म होता है, हमेशा ही आपका रेटिना पे फॉर्म होता है। तो हमने इस लेंस से इस रेटिना तक की डिस्टेंस कितनी ले ली, वी। ठीक है, अब इसी को अगर आप ऑब्जेक्ट को थोड़ा हमें दूर करनी है डिस्टेंस, मतलब हम इसको डिस्टेंस को बढ़ाने वाले हैं, हमने डिस्टेंस बढ़ा दी है, हमने थोड़ा और दूर रख दिया पॉइंट, हमने मान लिया हमने इन्फिनिटी पे ही रख दिया, तो ये आपका यू बढ़ गया, लेकिन वी तो वही रहा, जो लेंस तक की रेटिना तक की डिस्टेंस है उसको ही तो हम वी कहते हैं। तो अगर आप लोगों ने जिसने भी लेंस का फॉर्मूला पढ़ा है, आई थिंक सभी नहीं पढ़ाया है और मैंने पढ़ाया भी है क्लास में, सॉल्व कराया है क्वेश्चंस में, क्या होता है, वन अपॉन यही होता है one upon V minus one upon U equal to one upon F. अब बच्चों यहाँ पर ये देखो कि हम कर क्या रहे हैं, क्वेश्चन में क्या बोला, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को बढ़ा रहे हैं, मतलब यू को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। इसको हम क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, और वी को हम कांस्टेंट है, ये फिक्स्ड रहता है क्योंकि ये हमेशा रेटिना पे ही फॉर्म होगा। इतनी बात हुई। तो जब अगर आप मैथमेटिकली देखोगे इन दोनों इक्वेशन को अगर आपको सही रखना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, फोकल लेंथ बढ़ाना पड़ेगा। फोकल लेंथ बढ़ाएंगे क्योंकि ऑब्जेक्टिव तो हमारा बढ़ रहा है लेकिन वी तो हमारा फिक्स्ड रहेगा, एफ हम बढ़ाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से भी क्या लॉजिक निकल रहा है कि हम फोकल लेंथ को कम ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात आपको लग रहा है कि मैम ये फोकल लेंथ को कम ज़्यादा तो कर सकते हैं, बट ये कैसे, जैसे ही अगर आपको डिस्टेंस अपनी दूर करनी है, पास करनी है, फोकल लेंथ को क्या करोगे, इस तरीके से रखोगे। अब यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है कि in order to see a nearby object the ciliary muscles contract and lens become thick and focal length is decreased which helps to see the nearby object. यही है। अब सीलियरी मसल्स का काम क्या था कि उस लेंस को होल्ड करके रखना, ठीक है, यही काम था। तो ये अगर है, ये आपका लेंस है, ये आपकी सीलियरी मसल्स है, ये आपका ऑब्जेक्ट है। जब ऑब्जेक्ट पास में रखा है, ये मैंने इसको इतना पास रख दिया, तो क्या होगा, आपका जो, आपके जो सीलियरी मसल्स हैं वो क्या करेंगे, वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका जो लेंस है वो क्या होगा, थिक हो जाएगा। बात हो रही है क्लियर, वो थिक हो गया, वो कैसा हो जाएगा, एकदम राउंड जैसा होने लगेगा। तो वो जब राउंड जैसा होने लगेगा तो आपकी जो फोकल लेंथ है वो कम हो जाएगी, जिसके कारण आप क्या कर पाओगे, आप अपने ऑब्जेक्ट जो पास में रखा है उसको देख पाओगे। अब यही सेम चीज मैंने अगर दूर कर दी तो मेरा जो लेंस है ना वो इलोंगेटेड हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, यहाँ पे भी लिखा है डिस्टेंट ऑब्जेक्ट देखने तो सीलियरी मसल्स क्या हो जाएंगे, इलोंगेटेड, एक्सपेंड हो जाएंगे। जब वो एक्सपेंड हो जाएंगे तो आपका जो लेंस है वो कैसा हो जाएगा, इसको मैं अगर बढ़ाऊंगी, देखो ऐसे रखूंगी और ऐसे कर रही हूँ तो ये थिन हो रहा है, तो ये थिन हो जाएगा, ये थिन हो जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, फोकल लेंथ जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, जिसके कारण अपने नियर बाय ऑब्जेक्ट देख पाओगे। आप कहोगे कि मैम इससे तो हम समझ गए फोकल लेंथ क्या होता है एक्चुअली में, ये आप देखोगे ना तो यहाँ से भी क्लियर हो गया और हमने एक कंसेप्ट भी पढ़ लिया लेंस के मामले में कि अगर हमको वो कंप्रेस अगर होगा, अगर वो कैसा होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो हम आपकी जो फोकल लेंथ है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, जिससे आप अपना नियर बाय ऑब्जेक्ट देख लोगे। अगर आपका लेंस इलोंगेटेड हो गया तो क्या हो जाएगा, आपकी फोकल लेंथ इंक्रीज हो जाएगी और आप क्या कर पाओगे, डिस्टेंट ऑब्जेक्ट देख पाओगे। आई थिंक ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। हमने ये इस इक्वेशन से भी समझा, एक नॉर्मली समझ लिया कि यू की वैल्यू हमको वेरी करनी थी, वेरी कर दी हमने, तो आपका वी तो फिक्स रहेगा, तो आपका एफ ही इंक्रीज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुल मिला के फोकल लेंथ ही आपकी इंक्रीज और डिक्रीज होती है जब भी हमें दूर के या फिर पास के ऑब्जेक्ट को देखना होता है। आई थिंक ये क्वेश्चन हो गया एकदम क्रिस्टल क्लियर, कोई डाउट नहीं रहा। अब हम क्या करेंगे, अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 10 दिख रहा है स्क्रीन पर, वाई डू स्टार ट्विंकल। अब यहाँ पर स्टार ट्विंकल क्यों करते हैं, हमने सबने पढ़ा हुआ एक rhyme, twinkle twinkle little star, मतलब जो लिटिल स्टार हैं वो ट्विंकल ट्विंकल होते हैं, ये तो हम सबने पढ़ा है बचपन से ही। अब ये ट्विंकल का मतलब क्या है? इस ट्विंकल का मतलब है कि जो आपके पास जो लाइट है वो कभी ब्राइट होगी कभी डिम होगी, ब्राइट डिम। तो ये जो ब्राइट डिम है उसी को हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, ट्विंकल कहते हैं। अब ये तो समझ लिया ट्विंकल का मतलब क्या है। अब ये जो ट्विंकल है, ये ट्विंकल होता क्यों है स्टार का, यही तो देखना है। तो यहाँ पर क्या लिखा है, star twinkle due to the atmospheric refraction. मतलब रिफ्रैक्शन कहाँ हो रहा है, एटमॉस्फेयर में हो रहा होगा। किसका, स्टार लाइट का। The light from the star on entering the earth atmosphere undergoes refraction continuously before it reaches to the earth. तो यहाँ पर एक डायग्राम देखो, ये आप खड़े हो कहाँ पर, अपनी अर्थ पे। ये कहाँ है स्टार, स्पेस में है, वैक्यूम में है। बीच में क्या पड़ता है, एटमॉस्फेयर। तो ये जो स्टार की लाइट है अपनी आइज तक आने से पहले इसके बीच में काफ़ी ज़्यादा क्या हो रहा है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि जब आप इस तरह से नीचे आएंगे तो आपकी जो डेंसिटी है वो क्या होगी, चेंज होगी। चेंज क्या होगी, डेंसिटी कहाँ ज़्यादा होगी, इस डायरेक्शन में ज़्यादा होगी। मतलब यहाँ से एंट्री करते करते उसकी डेंसिटी मीडियम बाय मीडियम बढ़ती जाएगी, हर लेयर में इंक्रीज होती जाएगी। इतना ध्यान रखना। फिर क्या लिखा है कि यहाँ पर रिफ्रैक्शन होगा, जब डेंसिटी चेंज होगी तो रिफ्रैक्शन होगा, रिफ्रैक्शन होगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होगा। अब as the path of the rays of light coming from the star goes on varying slightly, the apparent position of the star fluctuate and the amount of starlight entering the light is flicker, that's why star twinkle. अब आप कहोगे मैम आपने तो ये भी पढ़ा, मुझे समझ में कुछ नहीं आया। तो बच्चों अब यहाँ पर देखो, ये रहा है स्टार, ठीक है, वैक्यूम में है, मतलब रेयरर है। रेयर में क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा। जैसे ही वो एटमॉस्फेयर में आएगा तो हमारे एटमॉस्फेयर में बहुत सारी लेयर है। सबसे आउटर मोस्ट लेयर कौन सी होती है एटमॉस्फेयर में, एग्जॉस्फेयर। अब एज कंपेयर टू वैक्यूम जहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है, एग्जॉस्फेयर का तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसके कंपैरिजन में ज़्यादा है, मतलब वो क्या हो जाएगा, अगर मान लो ये है आपका रेयरर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये मैंने एक लेयर बना दी एग्जॉस्फेयर, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, डेंसर। इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो कम है एज कंपेयर टू दिस, ठीक है। तो यहाँ पर जब लाइट आपकी आएगी और जब वो रेयरर से डेंसर में आई तो क्या हुई, जब when the light ray travels from rarer to denser medium it bends towards normal. सबने पढ़ा, उसी को हम क्या कहते हैं, रिफ्रैक्शन कह देते हैं। तो जैसे ही यहाँ से स्टार की लाइट आएगी वो कहाँ बैंड हो जाएगी, नॉर्मल की तरफ बैंड हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर एक डिफरेंट डेंसिटी है, उसके बाद आयनोस्फीयर में एक डिफरेंट डेंसिटी है, वहां पर आई तो फिर से बैंडिंग टूवर्ड्स नॉर्मल, फिर दूसरे में आई, फिर इधर आई, फिर आप सबसे ग्राउंड लेवल पर आई जिसकी लेयर जो कौन सी लेयर होती है, ट्रोपोस्फेयर, जहां पर सबसे ज़्यादा डेंसिटी होगी। तो ऐसे ही वो rarer to denser medium layer by layer travel करके हमारी आइज तक पहुंचेगी, ठीक है। जब ये आइज तक पहुंची तो हमारी आइज ने क्या करा, क्या करेगी हमारी आइज, अपनी इमेज कहाँ बनाएगी, रेटिना पे। रेटिना पे जो आपकी इमेज बनी वो इस तरीके से कुछ बनेगी, वो पीछे की तरफ एक्सटेंड करके यहाँ पर आपकी क्रिएट हुई, तो यहाँ पर आपको स्टार दिखने लगा। तो ये तो हो गई उसकी एक्चुअल पोजीशन और ये आपकी हो गई उसकी एपरेंट पोजीशन। मतलब जो आप सोचते हो कि ये जो स्टार हम देख रहे हैं वो बिल्कुल सही लोकेशन पर दिख रहा है, नहीं, वो उसकी एक एपरेंट पोजीशन आपको दिखती है, ना कि एक्चुअल पोजीशन। तो यहाँ पर डेंसिटी के कारण क्या हुआ, बैंडिंग होती आई rarer to denser, rarer to denser medium normal की तरफ, और आपको जो उसकी पोजीशन है वो कौन सी मिली, एपरेंट पोजीशन मिली। ये तो हो गई क्लियर, एपरेंट पोजीशन मिल गई। अब देखते हैं ट्विंकल क्यों कर रहा है। तो देखो बच्चों, ये हमारा एटमॉस्फेयर में बहुत सारी गैसेस हैं, बहुत सारे वाटर वेपर्स हैं, बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स अवेलेबल हैं, और हम सब जानते हैं कि एयर क्या है, एक फ्लूइड है, वो फ्लो करेगा। तो हर एक टेम्परेचर पे जो एयर है, अगर मान लो कि वन सेकेंड पहले जो यहाँ पर गैसेस प्रेजेंट, सबसे ज़्यादा कौन सी गैसेस प्रेजेंट होती है एटमॉस्फेयर में, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन। हमने मान लिया कि एक सेकंड पहले जो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जो था उसकी जो डेंसिटी थी बहुत ज़्यादा है, डेंस पार्टिकल था। दूसरे ही सेकंड में ये जो मॉलिक्यूल है ये दूर दूर हो गया, तो इनके डेंस पार्टिकल्स ये कम हो गए, क्योंकि एयर क्या है, एक फ्लूइड है, वो तो फ्लो करेगा। उसके कारण क्या हो रहा है, कंटिन्यूसली एंड रैंडम वेरिएशंस हो रहे हैं। और जब जब आपकी लाइट की रे आ रही है, अगर कहीं उसको एक डेंस पार्टिकल मिल गया जहाँ पर वो टकराई, उससे लाइट आई, मान लो कि इस लोकेशन पे कहीं पर क्या एक उसको डेंस पार्टिकल मिल गया, ठीक है, डस्ट वगैरह है और एयर तो फ्लूइड है, वो तो फ्लो करेगी, तो एकदम बहुत ज़्यादा डेंस मिला तो वो वहाँ से बैंड हो जाएगी, ठीक है। और दूसरे ही सेकंड में क्या हुआ, उसको नहीं मिला तो वो वहाँ पे बैंड नहीं हुई। मतलब कभी तो उस जो स्टार लाइट है उसकी जो इंटेंसिटी है बहुत ब्राइट मिलेगी, कहीं कहीं पर वो एकदम डिम हो जाएगी ड्यू टू एयर, क्योंकि हर लेयर में हर जगह पर एयर एक फ्लूइड है वो फ्लो करेगा और लेयर बाय लेयर वो चेंज होता रहेगा at every, every second of temperature पे चेंज होगा, जिसके कारण क्या हो रहा है, लाइट की जो इंटेंसिटी है वो चेंज होगी। इंटेंसिटी चेंज हो रही है तो क्या हो रहा है, जो अमाउंट ऑफ स्टार लाइट है जिसको हम इंटेंसिटी बोलते हैं, एंटरिंग द आई फ्लिकर, कभी आपको बहुत ब्राइट दिखेगा, कभी आपको कम दिखेगा, उसी को हमने बोल दिया twinkle. That's why star twinkle. ऐसा नहीं समझ सकते, ये नहीं मानते हैं कि स्टार अपनी लाइट को ऑन ऑफ कर रहा है, नहीं, कभी ज़्यादा देता है कभी कम देता है, नहीं, वो तो एक कांस्टेंट लाइट देता है। सब चीज़ें कहाँ हो रही हैं, हमारे एटमॉस्फेयर में हो रही है। एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट पार्टिकल्स, डस्ट, एयर, इन सब के कारण हो रही है। वो फ्लिकरिंग क्यों हो रही है, इस एटमॉस्फेयर के कारण हो रही है। बात हुई क्लियर। तो हमने ट्विंकल क्यों करता है ये भी देख लिया, और उसकी एपरेंट पोजीशन क्यों दिखती है हमको वो भी हमने समझ लिया। आई थिंक ये क्वेश्चन हो गया क्लियर। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 11 दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर 11 में क्या बोला है कि explain why the planets do not twinkle. Planets twinkle क्यों नहीं कर रहे। अभी हमने क्या पढ़ा, स्टार ट्विंकल क्यों करते हैं, अब उसी के उसमें आ गया कि प्लैनेट क्यों नहीं करते, क्या प्लैनेट के पास अपनी खुद की एक लाइट नहीं होती है? होती है। फिर ये ट्विंकल करते हुए क्यों नहीं दिखते हैं हमको? तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, Planets do not twinkle as they are closer to the earth than those distant stars, so the planets appear larger in comparison. Planets जो हैं अर्थ के पास में होते हैं एज कंपेयर टू स्टार, इसीलिए इनको क्लोज मानेंगे हम। जब इनको क्लोज मानोगे तो इनकी क्लोजनेस के कारण जो लाइट आ रही है प्लैनेट्स से वो उतनी बैंड नहीं होगी, that is not bend much due to earth atmosphere. Therefore the light coming from our solar system planets does not appear to twinkle. पूरा हो गया कि वो पास में है इसलिए उनमें बैंडिंग उतनी नहीं होगी अर्थ एटमॉस्फेयर में, इसीलिए वो ट्विंकल नहीं करते। अब इस चीज़ को कैसे समझोगे, ये मान लो ये अर्थ है, ये अर्थ है मेरे हाथ, ये आपका प्लैनेट है। अब प्लैनेट पास में है as compare to star. Star को हमने मान लिया था एक पॉइंट सोर्स, क्योंकि वो बहुत दूर था तो हमें एक पॉइंट की तरह ही दिख रहा था। अब प्लैनेट अगर पास है तो वो वहाँ पर बहुत सारे ही बड़ा साइज है, बहुत सारे पॉइंट सोर्सेज होंगे, मतलब उसकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी क्योंकि सारे पॉइंट सोर्सेज से ही लाइट आ रही होगी। जब सारे पॉइंट सोर्सेज से एकदम बहुत ही एकदम ज़्यादा लाइट आएगी तो अब जब एटमॉस्फेयर में आएगी उसमें अगर कुछ बैंडिंग उतनी होगी भी तो क्या वो उससे कोई फ़र्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी लाइट आ रही है। तो बहुत सारी लाइट आने के कारण वहाँ पर फ्लिकरिंग नहीं होगी। जब फ्लिकरिंग नहीं होगी तो वो ट्विंकल नहीं होगा। बात हो रही है क्लियर। एक डायग्राम से समझो कि ये रहा आपका प्लैनेट, ये रही आपकी अर्थ।
ये रहा आपका कहीं एटमॉस्फेयर। अब यहाँ पर ये पूरा प्लैनेट बड़ा है एज कंपेयर टू स्टार, तो बहुत सारी लाइट्स के पॉइंट सोर्सेस हैं, ठीक है। ये सारे ही सोर्सेज एटमॉस्फेयर से लाइट आएगी ना, ऐसा तो होगा नहीं कि सारे एक साथ ही दे रहे होंगे लाइट। तो जब ये लाइट एक साथ दे रहे होंगे तो कहीं पर कोई बैंडिंग हो भी गई, बट उनसे कोई इंटेंसिटी पे फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसके कारण इसकी जो लाइट है वो ऐसे आपको मिल रही होगी, इंटेंसिटी के कारण कोई वेरिएशन नहीं होगा। Does not bend much due to earth atmosphere, that's why there is no flickering here and hence we can say that planets do not twinkle. बात हो गई क्लियर, ज़्यादा इसको घुमाने की ज़रूरत ही नहीं है, समझ गए हम, क्योंकि वहाँ पर ट्विंकलिंग थी, हमने पढ़ा था वहाँ पे क्यों हुई, यहाँ पर क्यों नहीं हो रही वो भी हम समझ गए, ठीक है। बात हुई क्योंकि पास में है, ज़्यादा लाइट दे रहा है, ज़्यादा लाइट दे रहा है, बैंडिंग नहीं हो रही है, बैंडिंग नहीं हो रही है तो वो ट्विंकल नहीं कर रहे हैं। बैंडिंग तो हो रही है बट उतनी नहीं हो रही है जिससे उसकी इंटेंसिटी पे वो करे। ऐसा तो नहीं हो रहा है कि एक आई चलो वो बैंड हो गई तो आपके पास इतनी कम लाइट आ रही है, नहीं ना, पूरा उतने ही एक कांस्टेंट लाइट आ रही है तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 12 दिख रहा है। 12 में क्या बोला है, why does the sun appear reddish early in the morning. Sun हमको मॉर्निंग के टाइम पर रेड क्यों दिखता है, this is the question. Answer में क्या दिया है कि in the early morning as the sun rise above the horizon, the sun has to cover a larger distance in the denser medium of the earth atmosphere before reaching to our eyes, so that the blue light due to the shorter wavelength get scattered in the halfway, not visible to eyes, not visible to our eyes, but the only red light which has the larger wavelength is able to reach our eye due to less scattering. इतनी बात हुई। अब इसको समझेंगे कैसे, ये फिगर देखो, इस फिगर में ये ऑब्जर्वर है, ये सन नियर होरिजन है। अब जब सन सुबह के टाइम की बात हो रही है तो मतलब वो अबव द होरिजन आएगा। जब वो अबव द होरिजन आएगा तो उसकी जो सन की लाइट है वो कैसी होगी, पहले तो आपको वाइट ही लाइट होगी, लेकिन उस वाइट लाइट के अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स होंगे। वो कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं, कितने कंपोनेंट्स होते हैं, 7 कंपोनेंट्स होते हैं। कौन से होते हैं उसको हम कैसे लर्न करते हैं, विबग्योर। विबग्योर में ये वॉयलेट हो गया, ये रेड हो गया। और जब आप इस तरफ जाओगे तो जो वेवलेंथ है आपकी वो क्या होगी, डिक्रीज या इंक्रीज? मैम इंक्रीज होती है, मतलब इस डायरेक्शन में जो वेवलेंथ है वो आपकी क्या होती है, इंक्रीज होती है। बात हुई। अब जब इस तरफ ये हो रहा है तो स्कैटरिंग किसकी ज़्यादा हो जाती है, वॉयलेट की, ठीक है, स्कैटरिंग इस तरफ बढ़ती है। इतनी बात हुई क्लियर। अब वेवलेंथ, अभी अभी आपने क्या पढ़ा, ये सन एबव द होरिजन आया तो इसकी जो वाइट लाइट है उसको एक लार्जर डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा आपकी आई तक पहुंचने के लिए। फॉर एग्जाम्पल आपकी आई यहाँ पर है, इस तक आने के लिए उसको एक लार्जर डिस्टेंस को ट्रेवल करना है। तो जब उसको लार्जर डिस्टेंस को ट्रेवल करना है, बात हुई यहाँ तक सुनना अच्छे से, तो यहाँ पर कितने कंपोनेंट्स आ रहे होंगे, इसकी जो लाइट्स, इसमें लाइट वाइट है उसके अंदर 7 कंपोनेंट्स हैं जिनका फॉर्मेशन क्या है, विबग्योर।
तो पहले इसमें वॉलेट लाइट होगी, ये वॉलेट लाइट की स्कैटरिंग क्या है, ज़्यादा है, ज़्यादा होती है, और यहाँ पर इसको बीच में कोलोइडल पार्टिकल्स भी मिल जाएंगे तो स्कैटरिंग हो जाएगी। तो जो ये वॉलेट लाइट है हमारी आंखों तक पहुंचने से पहले क्या हो जाएगी, स्कैटर्ड हो जाएगी। तो ये तो हमें नहीं दिखी। उसके बाद इंडिगो, ठीक है, ये हमने वी लिख दिया, यहाँ पर हम आई लिख देते हैं। इंडिगो, इंडिगो की जो भी स्कैटरिंग है वो इससे थोड़ी कम है बट है तो ज़्यादा बाकी उससे, और वेवलेंथ इससे थोड़ी ज़्यादा है, इससे थोड़ी ज़्यादा ही होगी क्योंकि वेवलेंथ इस डायरेक्शन में बढ़ रही है और स्कैटरिंग इस डायरेक्शन में कम हो रही है। स्कैटरिंग सबसे ज़्यादा किसकी होती है, वॉयलेट की, सबसे कम किसकी होती है, रेड की, और वेवलेंथ सबसे ज़्यादा किसकी होती है, रेड की। तो ये भी स्कैटर्ड अवे हो जाएगा रास्ते में ही। उसके बाद आया ब्लू कलर, ब्लू कलर, तो ब्लू कलर की भी स्कैटरिंग एज कंपेयर टू बाकी सबके क्या होगी, ज़्यादा ही होगी, तो ये भी स्कैटर्ड अवे हो गया। फिर ग्रीन आया, ग्रीन के साथ भी यही हुआ, येलो के साथ भी यही होगा और ऑरेंज के साथ भी यही होगा। सबसे कम स्कैटरिंग किसकी है, फाइनली रेड की है। तो हमारी आईज तक कौन सा कलर पहुंचने वाला है, सन का कौन सा पहुंचा, रेड पहुंचा। इसीलिए हमें सुबह के टाइम पर सन कैसा दिखता है, रेड दिखता है। बात हो गई क्लियर यहाँ पर, इतनी बात समझ में आ गई। यहाँ पे लिख भी दिया है क्योंकि due to blue violet having the क्या है, शॉर्टर वेवलेंथ गेट स्कैटर्ड, क्योंकि इसकी scattering as compare to red ज़्यादा है तो वो स्कैटर्ड अवे हो गया, बट रेड की स्कैटरिंग सबसे कम है और वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है, इसीलिए वो हमारी आंखों तक इजीली दिख जाती है। इसलिए this is the reason the sun appears reddish in the early in the morning, क्योंकि लार्ज डिस्टेंस वेवलेंथ ट्रेवल होगा और स्कैटरिंग पर स्कैटरिंग जो है वेवलेंथ ज़्यादा डिस्टेंस ज़्यादा, स्कैटरिंग जो कम होगा वो हमारी आंखों तक पहुंच जाएगा। ये एक क्रिस्प इसका वो हो गया कि <laughs> क्या बता दिया, डिस्टेंस ज़्यादा वेवलेंथ ज़्यादा वाली पहुंचेगी और स्कैटरिंग कम वाली हमारी आंखों तक पहुंचेगी। तो बच्चों ये रहा क्वेश्चन नंबर 13, जो कि हमारे आज के सेशन का क्या है, लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन में क्या है, बोला है कि why does the sky appear dark instead of blue to an astronaut. Astronaut को हमारा जो स्काई है वो डार्क क्यों दिखता है, ब्लू क्यों नहीं दिखता है, यही तो क्वेश्चन है। तो आंसर क्या बोल रहा है, क्यों दिखता है sky appear dark instead of blue to an astronaut, because as there is no atmosphere in the space, there is no atmosphere that can scatter the sunlight. As sunlight is not scattered, therefore the no light reaches to the eyes of the astronaut.
एस्ट्रोनॉट कहाँ है? हमारे स्पेस में है। स्पेस से हम उनको जब वो देखते हैं तो उनको जो हमारा जो स्काई है वो क्या दिखता है? डार्क दिखता है, ब्लू नहीं दिखता है। उसका रीज़न क्या है कि जब वो स्पेस में है वहाँ पर वैक्यूम है, तो वैक्यूम में जब कोई लाइट है वो स्कैटर्ड ही नहीं होगी, सन की कोई लाइट है वो स्कैटर्ड नहीं हो रही है क्योंकि कोई कोलाइडल पार्टिकल्स ही नहीं है, तो स्कैटरिंग नहीं है। स्कैटरिंग नहीं है तो क्या मतलब है, जब सनलाइट स्कैटर्ड ही नहीं हुई तो उसके जो कंपोनेंट्स हैं वो भी स्कैटर्ड नहीं हुए, तो कोई लाइट उनकी आंखों तक पहुंचती ही नहीं है एस्ट्रोनॉट के आंखों तक, इसलिए उनको स्काई क्या दिखता है? डार्क दिखता है, ब्लू नहीं दिखता है। बात हो गई क्लियर। मेन क्या था कंसेप्ट? स्कैटरिंग का। जो बाकी पिछले में था वो भी कुछ इस, इसी तरीके से ही था। बात हो जानी चाहिए क्लियर। तो ये क्वेश्चन भी हो गया होगा एकदम क्रिस्टल क्लियर। तो बच्चों आई थिंक आज की क्लास जो है आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही। अब जब वो यूज़फुल रही और आप सब जानते ही हैं कि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है, और यहाँ पर आपको मिलता है Physics, Chemistry, Biology, Maths सब कुछ बिल्कुल free of cost at LearnoHub.com।